ओम दश्रताये विद्महे सीतावल्ला भाये धीमही तन्नो रामे पर्चो दयाद सभी राम भगतों को राम राम कल की राम कथा में हमने पड़ा था कि खर दूशन का वद्ध हो गया है शुर्पंखा रोती हुई रावन के पास गई है रावन को समझ आ गया है कि भगवान ने धरती पर आवतार ले लिया है अब वो ये सोचते हुए वैर ले रहे हैं कि मैं जल्दी हिम्रत्यु को प्राप्त हो करके भगवान के धाम चला जाओंगा इसी विचार से वह मारिच के पास पहुचा है वही कथा आगे हम करेंगे इधर श्यावर रामचंदर जी भगवान जी लीला करने के लिए है लक्षवन जी जब कंद मूल फल लेने के लेवन में गई तब अकेले में किरपार सुप के धाम स्री रामचंदर जी हस कर जानकी जी से बोले हे प्रिय हे सुंदरपती वर्त ध्रम का पालन करने वाले शुशी ले सुनो अब कुछ मनोहर मनुश्य लीला करूँगा इसलिए जब तक मैं राक्षिशों का नास करूँ तब तक तुम अगनी में निवास करो जब ही राम सब कहा पखानी प्रभूपद धरी ये अनल समानी निजपर्ती विंब राखी तहसी था तैसा ही सीलिए रूप सुदी नीता जब राम ने ये सब कहा त्यों ही स्री सीता जी ने प्रभूप के चर्णों को हर्दे में धर करवनी में समा गई सीता जी अपनी ही छाय मूती महा रख दी जो उनके जैसे ही सील सभाव रूप वाली तथा वैसी ही विनम्र थी लक्ष्मिन मन हुए मर मुन जाना जो कच्छु चरीते रचा भगवाना दस मुख गयूं जहां मारी चाना इमा थी सवार थे रत नीचा भगवान ने जो कुछ लीला न रची उस रहश्यों को लक्ष्मिन जी भी ने नहीं जाना स्वार्थ पराण और नीच राण महा गया जहां मारिस था और उसको सिर्नवाया नवनी नीच के अती दुखदाई जिमी अंकुष धन उरग भिलाई भैदा एक खल के प्रेवानी जिमी अकाल के कुसुन भवानी नीच का जुखना नमलता भी अत्त दुखदाई होता है जैसे अंकुष धनुस सांप और विल्ली का जुखना हे भवानी दुष्ट की मिठी वानी भी उसी प्रकार भैद दिलाने वाली होती है जैसे बिना रिद्दू के फूर करी पूजा मारीच तब सादर पूछी बात कवन हे तु मनव्यग्र अती अक्सर आयहूतात तब मारीच ने इसकी पूजा करके आदर पूरक बात पूछी है ताता आपका मन किस काण से इतना दिक व्यग्र है और आप अकेले आए हैं दस मुक सकल कथा तहीं आगे कहीं सहीद अभिमान अभागे हूं कपट मर्ग तुम छलकारी जहीं निदिहरी आनों रपनारी भागे हिंडराउन ने सारी कथा अभिमान चाही सब के सामने गई और फिर कहा तुम छलक करने वाले कपट मर्ग बनो जिस उपाय से मैं राजवदू को हर लाओ तही पूनी कहां सुनाओ दस सी सा तेनर रूप चरा चर इसा तातो तात बैरू नहीं कीजे मारे मारे जिया ही तब उसने मारे से कहा हे दस सी से सुनिये वे मनुष्य की रूप में चरा चर इशवर हैं हे तात उन से वैर ना कीजे उनी के मारने से मरना उनी के जिलाने से जीना होता है सबका जीवन मरन उनी के अधीन है यही राजगमार मुनी विश्वामित्र के यज की रक्षा के लिए गए थे उसस में स्रीरगनाजी ने बिना फलकाबाण मुझे मारा था जिससे में ख्षन भर में ही सोयोजन आगीरा उन से वैर करने में भलाई नहीं है मेरी दिशा तो भरंगी के कोड़े किसी हो गई है अब मैं जहां जां स्री राम स्री लक्षोन जी दोनों भाईयों को देखता हूँ और हे ताज़े दिये मनुष्य है तो भी बड़े सुर्वीर है उन से विरोध करने में पूरा ना पड़ेगा सफिलता नहीं मिलेगी जिसने ताड़का और सुभाव को मार कर सीवजी का धनो स्तोड़े और खर और दूशन त्रिश्रा का वद्गर डाला ऐसे प्रचंट बली भी कहीं मनुष्य हो सकता है जाओं भवन कुल कुसल विचारी सुनत जरादीनी है सी वहुकारी गुरू जी मिख मूट कर सी ममबूदा कहूं जगमोही समान को जोधा अत अपने कुल की कुसल विचार कर आप घर लोट जाईए यह शुनकर रावन जल उठा और उसमें बहुत सी गालिया दी दुरवचन कहे कहा अरे मूरग तु गुरू की तरह मुझे ज्ञान सिखाता है बता तो सुन्सार में मेरे समान युद्धा कौन है तब मारिच ने हर्दे में अनुमान क्या की सस्त्री सस्त्र धारी मर्मी भेद जानने वाले समर्थ स्वामी मूरुक धन्वान वैद भाट कवी और रसोया इन नोव एक्तिव से विरोध वैर करने में कल्यान नहीं पुशल नहीं होता उभेभाती देखा निज मरना तब ताकी सी रगुना यक सरना उत्रू दे तुमोही वधव अभागे कस न मरो रगुपती सहर लागे जब मारिस ने दोनों परकार से अपना मरन देखा तब उसने रगुना जी की शर्ण तकी अथार्टू की शर्ण जाने में कल्यान समझा सोचा खुटतर देते ही नहीं करते ही वै भागा मुझे माल डालेगा फिर रगुना जी के बान लगने से ही क्यों ना मरू हर्द में ऐसा समझ करहे वै रावण के साथ चला स्री राम जी के चर्णों में उसका फंड प्रेम है उसके मन में इस बात कत्त हरते कि आज वै अपने प्रम जने ही स्री राम जी को देखूँगा किन्तु उसने यह हर्ष रावण को नहीं जनाया निज परम्प्री तम देखी लोचन सुफर करी सुख पाईयों स्री सहीत अनुज समेत क्रपान केत पदमन लाहियों निरवान दायक कोद जाकर भगती अब सही बस करी निज पानी सरसंदानी सो मोही बदी ही सुख सागर हरी वे मनी मन सोचने लगा अपने परम्प्री तम को देख करने त्रों को सफल करके सुख पाऊंगा जान की जी सहीत और छोटे भाई लक्षों जी सहीत किरपानी धान स्री राम जी के चरणों में मन लगाऊंगा उनका क्रोध भी मुक्ष देने वाला है जिसकी भक्ती आवास से किसी के वस नय होने वाले सफतंद्र भगवान को वीवस करने वाली होती है अहावे ही आनन के समुद्र स्री हरी अपने हाथों से बान संधान कर मेरा वद करेंगे मम पाचे धर धावत धरे सरासन बान फिरी फिरी पर वोई बिलो कहिँ धन्य ने मोसम आन और मारिज मन में सोचते वे जाता है कि धनुजबान धान किये मेरे पीछे पीछे पिर्थी पर पकड़ने के लिए दोड़ते वे पर भूप मैं फिर फिर कर देखूँगा मेरे समान धिन ने दूसरा कोई नहीं तेही बन निकट दशानन गय हूँ तब मारिज कपट मरग भए हूँ अतीवी चित्र कछुबर नी न जाई कनक देह मनी रचित बनाई जब रावन उस वन के जिस वन में रगुनाजी रहते थे निकट पूंचा तब मारिज ने कपट मरग बन गया है तनतीवी चित्र था कुछ वर्णन नहीं किया जा सकता सोने का चरीर मनियों से जड़ कर बनाया गया था सीता परमर फिर मरग देखा अंग अंग सुमनो हर वेसा सुनहु देव रगवीर किरपाला एही मरग कर अती सुन्दर चाला सीता जी ने उस परम सुन्दर हीरन को देखा जिसके अंगंग की छटातें तब नोहर थी वे कहने लगी है देविये क्रिपालु रगवीर सुनिये इस मरग की छाल वहुत ही सुन्दर है जानकी जी ने कहा है सत्य परती के परभू इसको मार कर इसके चमडा ला दीजिए तब स्री रगनाजी मारिच के कपट मरग बनने का सब कारण जानते हुए भी देतां का कारे बनाने के लिए हरसी तोकर उठे ब्रग बिलो की कटी परी कर बांधा करतल चापर फिर सरसांधा परभू लक्षमन नहीं कहा समुझाई थिरत विपिल निशिचर भाउ बाही इरन को देखकर स्री राम जी ने कमर में फ्रिटा बांधा हाथ में धरुष लेकर के उस पर संदर दिव्य बांध चड़ाया फिर परभू ने लक्षमन जी को समझागर कहा ये भाई वन में बहुचे राक्स फिरते हैं सीता केरी करें उ रखवारी बुद्धी विवेक बल समय विचारी परभू इभिलो की चला मरग भाजी धाय रामू चराशन साजी सीता केरी करें उ रखवारी बुद्धी विवेक बल समय विचारी परभू बिलो की चला मरग भाजी धाय रामू सरासन साजी तुम्ह बुद्धी विवेक के द्वारा बल और समय का विचार करके सीता जी की रखवाली करना पर्भू को देख कर मरग भाग चला स्री राम चंदर जी भी धनो चड़ा कर उसके पीछे दोड़े वे जिनके विशे में नेती नेती कहकर रह जाते हैं और सिर्फ जी भी उने ध्यान में नहीं पाते था जो मन और वानी से निरंतर परे हैं वे ही स्री राम जी माया से बने हुए मरग के बीचे दोड़ रहे हैं वे कभी निकट आ जाता है कभी दूर भाग जाता है कभी तो परकट हो जाता है कभी चिप जाता है परगट दूरत करत चल भूरी एही विदी प्रभूई गया हूं ले दूरी तब तकी राम कठी सर मारा धरने परे उकरी घोर पुकारा इस प्रकार परकट होता चिपता हुआ बंगते रिचल करता हुआ पर गूजी से दूर चला गया तब स्री राम जी ने तक करने साना साध गर को ठोर बाण मारा जिसके लगते ही वह गोर शव्द करके पृत्थी पर गिर पड़ा पहले लक्ष्मन जी का नाम लेकर उनके पीछे मन में स्री राम जी का समुन किया प्रान त्याग करते समय उसने अपना राक्षिसी सरी परकट किया और प्रेम सही स्री राम जी का समुन किया सुजान सरवग्य स्री राम जी ने उसके हर्दे के प्रेम को पहचान कर उसे वह गती दी अपना परमपद दिया जो मुन्यों को भी दुरलब है देवता बहुत से फूर बरसा रहे हैं प्रभू के गुड़ों की गाथा इंगा रहे हैं की रगना जैसे दीन मंदू है कि नो ने सुर को भी अपना परमपद दे दिया हलवीदी तुरंत किरे रगवीरा सोह चाप कर कटी तुनी रा आरत गिरा सुनी जबसीता के लेक्षिमिन सन परम सभीता दूस्ट मारिच को मान कर स्री रगवीर जी तुरंत लोट पड़े हाथ में दनो उस कमर में तरकर शोभा दे रहे हैं इधर जब सीता जी ने दुख भरिवानी मरतेश में मारिच की हाई लक्ष्मिन के आवाज सुनी तो वे बहुती वहवीतो कर लक्ष्मिन जी से कहने लगी जाओगेगी संकट अतिभाता लक्ष्मिन जी कहा सणी माता भरगटी विलास स्रश्टि ले होई सपनेव संकट परहीं की सोई तो मशित्र जाओ तुम्हारे बाई बड़े संकट में है लक्ष्मिन जी ने हसकर कहा है माता सुनो जिसके भ्रगटी विलास भोएं के इसारे मात्र से सारी शिष्टी का लेप परले हो जाता है वे स्री राम जी क्या कभी सोबन में भी संकटों पड़ सकते है इस पर जब सीता जी ने कुछ मरम वचन कहे हर्दे में चुबने वाले वचन कहे तब भगवान की प्रेणा से लक्ष्वण जी का मन भी चंचल हो उठेवे सी स्रीता जी को वन और दिशाओं के देताओं को सोब करवा चले जहां रावन रूपी चंद्रमाट ले रहू रूपी स्री राम जी थे सुन दीच दसकंधर देखा आवा निगट जती के वेशा जाके डर सुर असुर डे राही निपीन नीद दिन अनन खाही रावन सुना मोका देख कर यती सन्यासी के वेश में स्री सिताजी के समी पाया जिसकी डर से देत और देत्य तक इतना डरते हैं कि रात को नींद भी नहीं आतिर दिन में भर पेटन नहीं खाते वही दस सिर्वाला रावन कुट्टे की तरह इधर दागता हुआ बढ़ियाई चोरी के लिए चला का बुशुंडी जी कहते हैं सुना पागर कुट्टा चुक्के से बरतन भांडे में मूँ डालकर कुछ चुराल ले जाता है उसे बढ़ियाई कहते हैं ना ना विडिकरी कथा सुनाई राजनेतीव है प्रीती दिखाई कैसी ता सुनू जती गुशाई बोले वचन दोष्ट की रावन देने को प्रकार की स्वावन ने कथाई रचकर सिताजी को राजनेतीव है और प्रेम दिखाई सिताजी ने कहा है यती गुशाई सुनो तु और जब नाम सुनाया तो उसीता जी भैवित्वों गई उन्हों ने गहरा दीरस्धर कर कहा अरे दुष्ट खड़ा तो रहे प्रभू आ गए जिवी हरी बदू ही छुद्र ससचाहां भैसी काल बसनी सी चरना हां सुनत वचन दसी सरिशाना मन महुचरन बंदी सुखमाना जैसे सिंग किस्त्री को तुछ कर गोष्चाहे वैसे ही अरे राक्षास तू मेरी चाह करके काल के वस हुआ है ये वचन सुनते ही रावन को क्रोधा गया प्रंतू मन में उसने सीता जी के चरनों की वंदना करके सुखमाना क्रोध वन तक तब रावन अली ने सीरत बैठाई चला गगन पत्या चुर भैरत खाकी ने जाई फिर क्रोधे भरकर रावन ने सीता जी को रत पर बैठा लिया और बड़ी उतावली के साथ आकास मार्क से चला किन तो डर के मारे उस सीरत हाका नहीं जाता था हा जग एक बीर रगना था केही अपराद भी सारे गुदाया आरती हरन सरन सुखदायक हा रगुकूल सर जदिन दायक सीता जी विलाब कर रही थी है जगत कैदित्य श्री रगना जी आपने किस अपराद से मुझ पर दया उला दी है दुखों को हरने वाले है शर्णागत को सुख देने वाले है रगुकूल रूपी कमल के सूरिय हा लक्षमन तुम्हारा नहीं दोसा सो फलिपायों किने सूरो सा विविदी विलाब करती गह रही हूरी किरपा प्रभू जूरी सने ही हाई लक्षमन तुम्हारा दोस नहीं मैंने क्रोध के उसका फल पाया श्री जानकी जी बहुत प्रकारते विलाब कर रही है हाई प्रभू की किरपा तो बहुत है अपरंत वेस नहीं प्रभू बहुत दूर रह गई विपति मोरी को परभु इसुनावा पूरो डास चहरा सब खावा सीता के विलाप सुनिभारी भई चराचर जीव दुखारी परभु को मेरी विपति कौन सुनावे यज के अनको गधा खाना चाहता है सीता जी का भारी विलाप सुनकर जड़ जेतन सभी जीव गिद राज सुनिया रतवानी राज रगुकुल तिलक नारी पहचानी अधमनी साचलई ले जाई जीमी मलेच बस कप लागाई गर्द राज जटायू ने सीता जी की दुख बरिवाने सुनकर पहचान लिया कि ये रगुकुल तिलक की श्री राम चंदर जी की पतनी है उसने देखा कि नीच राक्सस इसको बुरी तरह लिये जा रहा है जैसे कपीला गाई मलेच के पाले पढ़ गई हो सीते पुत्री कर सीज निक्रासा करी हूँ जातु दान करना सा धावा कोद वंत खं कैसे शूटे पभी परवत कहूँ जैसे वह बोला है सीते पुत्री भह मत कर मैं इस राक्सस का नास करूँगा यह क्या कर वह पक्षी क्रोध में भर कर कैसे दोडा जैसे परवत की ओर वरज छूटता हो उसने रलकार कर कहा रे रे दूस्ट खड़ा क्यो नहीं होता निडर होकर चल दिया मुझे तूने नहीं जाना जिसको यम्राज के समाना आता हुआ देखे कर रावन भून कर मन में अनुमान करने लगा की में नाक की खगपती होई मम बल जान सहीत पती सोही जाना जरट जटाईू अहा मम कर तीरट छाड़ी ही देः यह या तो में नाक परवत है या पक्षो का स्वामी गरूड कर या गरूड तो अपने स्वामी विश्णू जी सहीत मेरे बल को जानता है कुछ पास आने पर रावन ने उसे पहचान दे और बोला यह तो गूड़ा जटाईू है यह मेरे हाथ रूपी तीरत से जल छोड़ेगा सुनत गीद क्रोधा तुर धावा कह सुनू रावन मोरी सिखावा ते जी जान की कुछल ग्रह जाओं नहीं तै अस हो ही बहुगा हूं यह सुनते ही गोरा होई सकल सलब कुल तोरा उत्रून देत दशानन जोधा तवही गीद धावा करी प्रोधा राम जी के प्रोध रूपिय तंद भ्यानक अगनी में तेरा सारा वन सपतिंगा होकर भस्म हो जाएगा युद्धा रावन कुछ उप्तर नहीं देता तब गीद प्रोध प्र रावन पित्थी कर गिरपडा गीद सिता जी को एक और बठा कर फिर लोटा चोचे मार मार कर रावन के शरीर को विद्रिन कर डाला इससे उसे एग गड़ी के लिए मुर्चा हो गई तब से प्रोध निशिचर किसी आना काड़ सी परम कराल कि पाना काटे सी पंक परा खगधर नी सुमरी राम करी अदुगित करनी अब किसी आए वे रावन ने प्रोध युँटो करे तन भ्यानक कटार निकाली और उससे जटाईू के पंक काट डाले पक्सी जिटाई उस्री राम जी के अद्बूज लीला का समन करते हुए पित्थी पर गिर पड़ा सीता जी जान चढ़ाई बहोरी चला उताई लित्रास न थोरी करती विलाप जाती नवसीता व्याद विवस जनुम रगे सभीता सीता जी को फिर रच पर चढ़ा कर रावन बड़ी तावली के साथ चला जो भै कम नए था सीता जी आकास में विलाप करती कुई जा रही है मानो व्याद के वस पड़ी हुई हो जाल में फशी हुई हो कोई भै भी थीर नी हो गिरी पर बैठे कपिन निहारी कहीं हरी नाम दीन है पटडारी यही विदी सीता ही सो ले गए उबन अशोप में राखत भयो परवत पर बैठे वे बंद्रों को देखकर सीता जी ने हरी नाम लेकर वस्तर डाल दिया इस पकार वह सीता जी को ले गया उन्हें अशोपन में जा रखा हारी पर आखले बहु विदी भैरु प्रीती न देखाई तब असोपाद पतर राखे सी जतन कराई यहीं विदी कपट कुलंग संग दाई चले श्री रां तो सवी सीधा राखी उर्य अरट पी रहती हरी नाम सीता जी को बहुत प्रकार से परुट पर बैठे वे बंद्रों को दे कर सीता जी ने हरी नाम लेकर वस्तर डाल जा इस प्रकार वह सीता जी को ले गया और उसे असोपन में जा रखा सीता जी को बहुत प्रकार से बहुत प्रीती दिखला कर जब वह दूष्ट हार गया तब उन्हें ये तन करा के सब व्यवेस्था ठीक करके अशोक वरश के नीचे रख दिया जिस प्रकार कपट मरक के साथ श्री राम जी दोड चले थे उसी छवी को हर्दे में रख कर वेहरी नाम राम नाम रखती रहती हैं बोल श्यावरी राम चंद्र भवाने कीज नव प्रायन छटा विश्राम जैश्री राम जैश्री राम